अब हम देख लेते हैं Agile Model, यानी कि ऐसा मॉडल, ऐसा तरीका जिसमें कि हम पूरे सॉफ्टवेयर के ऊपर काम ना करते हुए बल्कि उसके छोटे-छोटे हिस्से पे इस तरीके से फास्ट काम करते हैं ताकि हम उसकी प्रोडक्टिविटी जल्दी दे सकें। प्रोडक्टिविटी जल्दी दे सकें मतलब वन वीक से लेके फोर वीक के अंदर इसमें हम काम करके दे सकें। तो ये पाँच स्टेप्स होती हैं जो Agile Model में होती हैं: brainstorm, design, development, quality assurance और डिप्लॉयमेंट। तो सबसे पहले हम समझते हैं ब्रेन स्टॉर्म क्या होता है। ब्रेन स्टॉर्म का मतलब होता है जब हम उसमें पूरा दिमाग लगाते हैं और हम उसमें रिक्वायरमेंट एनालिसिस समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे, अ, क्या क्लाइंट चाहता है, कैसे उसकी एस आर एस तैयार की जाएगी, वो ब्रेन स्टॉर्म में आता है। फिर हम उसका डिज़ाइन तैयार करते हैं। डिज़ाइन का मतलब उसके अंदर डेटा स्ट्रक्चर कैसा होगा, आर्किटेक्चर डिज़ाइन कैसा होगा, वो सब चीज़ें हम उसके तैयार करते हैं, उसका डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, उसका प्रोटोटाइप डिफाइन करते हैं कि हमें एक्चुअली में करना क्या है। यहाँ पर हम डेवलपमेंट के बार बार इटरेशन करते हैं, उनको लोगों को दिखाते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं, फिर हम उनको दिखाते हैं, फिर उनसे हम फीडबैक लेते हैं और हम इस तरीके से अपनी कोडिंग करते हैं ताकि हमारी जो कोडिंग हो वो क्लाइंट के हिसाब से बिल्कुल सही हो। इसके बाद जो भी हमने प्रोडक्ट बनाया उसका हम क्वालिटी एश्योरेंस चेक करते हैं। उसके लिए हम उसके अलग-अलग वर्जन निकालते हैं, हम देखते हैं कि वो किस तरीके से वो काम कर रहा है, डेमो लेते हैं और उससे फीडबैक लेते हैं और फिर लास्ट में हम उसको क्या कर देते हैं, डिप्लॉयमेंट कर लेते हैं। तो ये जो Agile Model होता है इसको हम दो तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। ऐसा मॉडल जो कि बहुत फास्ट काम करता है और बहुत कम टाइम पीरियड में काम करता है और जल्दी से हमको अपनी जो भी कस्टमर चाहता है, जो क्लाइंट चाहता है, उसके हिसाब से हमको सॉफ्टवेयर बना के देता है। उसके लिए हमको Agile Model हम यूज़ कर सकते हैं।